हेलो फ्रेंड्स, मैं निशांत चौधरी आप सभी का अपने और आप सभी के चैनल द SCIENCE_COMRADE में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है, मैं अपने रियल लाइफ एग्जांपल के थ्रू आप सभी के कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कराता हूं और आज उसी सीरीज यानी comrade बैच में मैं आपके लिए लाया हूं CONCENTRATION TERM PART 5। तो आज हम बच्चों किस टॉपिक पर बात करेंगे, तो जैसे आप सभी को पता है गुरुजी CONCENTRATION TERM को उठा रहे हैं और एक एक CONCENTRATION TERM को अच्छे से हर कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर करते हुए चल रहे हैं। तो आज उसी सीरीज में बच्चों मैं आपके लिए लाया हूं NORMALITY। तो आज हम क्या करेंगे, NORMALITY का टॉपिक उठाएंगे, NORMALITY CONCENTRATION TERM को उठाएंगे और इससे रिलेटिव हर एक कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर करेंगे और हर एक पॉसिबल क्वेश्चन जो हमारे प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और जो आने की संभावनाएं उनको टैकल करेंगे और अपने कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कर देंगे। तो बच्चों आज हम NORMALITY को स्पेसिफाइड करेंगे। बस जो मेरा क्राइटेरिया रहता है उसको थोड़ा सा बता देता हूं। तो मेरा क्राइटेरिया ये रहता है, मैं आपको सबसे पहले रियल लाइफ एग्जांपल के थ्रू कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कराता हूं, देन उसके न्यूमेरिकल करा के आपके कॉन्सेप्ट को और ज़्यादा अच्छे से होल्ड अप कर देता हूं। तो बच्चों आपका केवल और केवल इतना काम है, मेरे वीडियो को अच्छे अच्छे से देखने के बाद आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाने हैं जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं। सपोज करिए आप NEET की, आईआईटी की, CUET की, स्टेट बोर्ड की, cbseboard की, किसी भी एग्जाम की, किसी भी लेवल के नेशनल लेवल एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, उससे रिलेटिव जो भी NORMALITY पर क्वेश्चन आए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उनको लगाना है। मुझे नहीं लगता आपसे एक भी क्वेश्चन ऐसा हो जो ना लगे मेरे कॉन्सेप्ट या मेरे वीडियो को देखने के बाद। तो बच्चों मैं आपको फिर से अपने चैनल द SCIENCE_COMRADE में स्वागत करता हूं और अब मैं हेडिंग डालता हूं CONCENTRATION TERM और NORMALITY। CONCENTRATION TERM बच्चों, तो आज का जो वीडियो है कौन सा रहने वाला है बच्चों, CONCENTRATION TERM। तो गुरुजी 5 कौन सा, फिफ्थ। और आज किस टॉपिक पर हम बात करेंगे, हम बात करेंगे गुरुजी NORMALITY पर। तो सबसे पहले क्या है, आपको पता है मेरा कंटेंट क्या रहता है। गुरुजी सबसे पहले हेडिंग देते हैं, देन फॉर्मूला देते हैं, देन कॉन्सेप्ट को न्यूमेरिकल के थ्रू क्रिस्टल क्लियर कराते हैं और हर एक कॉन्सेप्ट को हिंदी इंग्लिश दोनों के जरिए क्लियर करते हैं। तो बच्चों सबसे पहले NORMALITY होता क्या है, तो जैसे कि मैं आपको थोड़ा सा ले जाऊंगा, आपको पता है पार्ट 3 में और पार्ट 4 में मैंने डिफाइन किया है मोलैरिटी और मोलैलिटी को, तो उसी प्रकार में कंपैरिजन में आपको NORMALITY को भी डिफाइन करूंगा। तो मोलैरिटी क्या होती है बच्चों, आप सभी को पता है कितने number of moles of solute हों गुरुजी 1 लीटर ऑफ सॉल्यूशन में, वही हमारी मोलैरिटी थी। The number of moles of solute present in 1 litre of solution.
अब मुझे बताइए, अगर मैं मोलैरिटी, मोलैलिटी की बात करता था तो गुरुजी ने कहा था the number of moles of solute present in 1 KG of solvent, एक केजी सॉल्वेंट में कितने नंबर ऑफ मोल्स होंगे सॉल्यूट के। लेकिन अगर हम मोलैलिटी, अगर हम बात करेंगे NORMALITY की बच्चों, तो ये क्या है, ये होगा द इक्विवेलेंट वेट, थोड़ी सी डिफाइन चेंज होगी और कॉन्सेप्ट भी, the equivalent weight, the equivalent weight of solute present in, present in 1 litre of solution. बच्चों एक लीटर ऑफ सॉल्यूशन में कितना इक्विवेलेंट वेट होगा। अब आप सोच रहे होंगे सभी बच्चे कि इक्विवेलेंट वेट क्या होता है गुरुजी, थोड़ा सा थमिए बस, इसको ही पहले बताता हूं, देन फिर फॉर्मूला बताऊंगा। तो इसका पोस्टमार्टम करते हैं कि गुरुजी इक्विवेलेंट वेट क्या होता है। तो बच्चों इक्विवेलेंट वेट क्या होता है इस पे थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। तो इक्विवेलेंट वेट की अगर मैं बात करूं तो बच्चों ये होता है मोलर मास अपॉन वैलेंसी या N factor, molar mass upon N, या इसको बोल देते हैं एन। इसको आप क्या है ब्रैकेट में बंद कर लो, इसके सारे जितनी भी ए बी सी डी जितने भी कॉन्सेप्ट आने की प्रोबेबिलिटी है सारे खत्म कर दूंगा। इस एन को क्या कहते हैं, या तो इसको बोलते हैं एन फैक्टर या इसको कहते हैं वैलेंसी। अब कहोगे ये क्या है, अगर मैं एन की बात करूं, यहां पर मोल मत समझ लेना, ये वैलेंसी है, याद रखना, सिंबल से स्पेसिफाइड। हाँ अच्छी बात है, मोल को भी मैं स्मॉल एन से डोनेट करता हूं, लेकिन यहां पर वैलेंसी या एन फैक्टर है। अगर मैं बात करता हूं एसिड की भाषा में, तो एसिड की भाषा में जो वैलेंसी है या जो एन है वो क्या हो जाता है, तो एसिड की भाषा में अगर बात करूंगा तो इसकी जो बेसिसिटी है वो डिफाइन करती है कि एन कितना है, बेसिसिटी ऑफ एसिड। जैसे मैं एग्जाम्पल की बात करूं तो सपोज करो एच सी एल है, अगर मैं एच सी एल को देखूंगा तो ये H पॉजिटिव सी एल नेगेटिव में टूटेगा, तो इसकी बेसिसिटी कितनी है बच्चों, 1। तो मोलर मास जो भी होगा क्या आ जाएगा, इक्विवेलेंट वेट बच्चों, इक्विवेलेंट वेट होता है मोलर मास अपॉन वैलेंसी, तो मोलर मास जितना आएगा अपॉन 1। सपोज करो एच टू एस ओ फोर, तो बच्चों दो two H positive S O four two negative, समझ रहे हो। तो इक्विवेलेंट वेट Molar mass upon 2। Crystal clear बच्चों? तो ये तो थी एसिड की बात। तो बच्चों प्लीज इसको नोट करें, इक्विवेलेंट वेट को आपको पता है molar mass upon valency, molar mass आप जानते हो सभी, तो वैलेंसी पर हम चर्चा कर रहे हैं या एन फैक्टर पर चर्चा कर रहे हैं। तो एसिड की, एसिड की जो वैलेंसी है वो कौन स्पेसिफाइड करता है, उसकी बेसिसिटी। क्रिस्टल क्लियर। अब आ जाओ बेस को क्या करेंगे, आपने क्या है पॉज करके आपको लिखना है। अब हम बात कर लेते हैं बेस की। अगर मैं बेस की बात कर लूं तो बच्चों आ जाइए, तो बेस को डिफाइन करती है उसकी acidity, acidity of base. Example NaOH। तो ये क्या होगा, आपको पता है Na पॉजिटिव OH नेगेटिव, ये बताने की भी जरूरत नहीं पड़ती। तो मुझे बताइए क्या हो जाएगी, मोलर मास अपॉन कितने OH है, एक, तो 1। मुझे बताइए दूसरा एग्जाम्पल मैं ले लूं, CaOH का होल ट्वाइस, सीधी सी बात है टू सी ए पॉजिटिव और टू ओ एच नेगेटिव, तो मुझे बताइए कितने हो जाएंगे, 2, तो मोलर मास अपॉन 2। तो आपको पता है अगर बेस की बात करूं तो एसिडिटी ऑफ बेस डिफाइन करती है एन को, वैलेंसी को, और एसिड की बात करता हूं तो बेसिसिटी ऑफ एसिड डिफाइन करती है। तो कॉन्सेप्ट आपका क्रिस्टल क्लियर नजर आ रहा है। अगर अब आप सोच रहे होंगे अगर गुरुजी सॉल्ट दिया हो तो क्वेश्चन में, हालांकि क्वेश्चन के थ्रू भी कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कराऊंगा। NORMALITY पे आज से बढ़िया लेक्चर ना कभी बना होगा ना कभी बनेगा, इतने तगड़े तगड़े कॉन्सेप्ट लाया हूं आपके लिए। तो सॉल्ट की अगर बात करूं तो सॉल्ट को कैसे डिफाइन करेंगे गुरुजी, तो सपोज करो मैंने ले लिया NaCl, तो इसको कैसे डिफाइन करेंगे, तो याद रखना सॉल्ट का एन फैक्टर कैसे देखा जाए, तो सॉल्ट का एन फैक्टर लिखेंगे हिंदी में, किसी भी, किसी भी आयंस के ऊपर चार्ज देख लूं, किसी भी, या तो, या तो कैटायन का चार्ज देखो, कैटायन का चार्ज देखो, देखो, या एनायन का, किसी भी एक का, किसी भी एक का। तो याद रखना बच्चों, इसको नोट डालें, NaCl को मैं क्या कर दूंगा, Na पॉजिटिव गुरुजी प्लस Cl नेगेटिव, या तो इसका चार्ज देखो या इसका, एक का देखो और उसको क्या कर दो, molar mass upon N factor में चिपका दूं 1।
एक बारी में एक देखना है। अगर एनायन का देखते हो तो कैटायन का नहीं देखना, कैटायन का देखते हो तो एनायन का नहीं देखना। तो मुझे नहीं लगता कोई भी दिक्कत हुई होगी। तो आया समझ में आपको कितने इक्विवेलेंट वेट होंगे सॉल्यूट के एक लीटर ऑफ सॉल्यूशन में, और इक्विवेलेंट वेट क्या होता है बच्चों? मोलर मास अपॉन वैलेंसी। अब मैं आपको थोड़ा सा कंपैरिजन करा दूं तो आपको मुझे नहीं लगता कोई भी दिक्कत होगी। तो कंपैरिजन करते हैं मोलैरिटी से। तो मुझे बताइए कंपैरिजन करें मोलैरिटी से कि पहले फॉर्मूले लिख के आ जाएं? तो पहले फॉर्मूले लिख के आ जाते हैं। तो मुझे बताइए NORMALITY के फॉर्मूलों में पहला फॉर्मूला, तो NORMALITY इज इक्वल टू, तो NORMALITY क्या होता है बच्चों? तो याद रखना सभी, NORMALITY इज इक्वल टू पहला फॉर्मूला, सारे इंपॉर्टेंट हैं। आपको क्या है <coughs> वीडियो को पॉज करना है और न्यूमेरिकल मतलब नोट्स में अच्छे से लिखना है। तो पहला क्या होगा? पहला होगा बच्चों given mass upon equivalent weight, equivalent mass या इक्विवेलेंट वेट एक ही बात है, upon volume of solution in litre. तो इस फॉर्मूले को बच्चे लिखे हैं आप, पहला, पहला फॉर्मूला होने जा रहा है ये। अब क्या है, हम क्या है, आपको पता है इक्विवेलेंट वेट क्या बताया है गुरुजी ने, ये बताया है आपको मोलर मास अपॉन वैलेंसी। तो यहां से कॉन्सेप्ट को और अच्छे से जस्टिफाई कर देंगे। पहला फॉर्मूला आप अपनी डायरी में ये डालें, क्रिस्टल क्लियर। इसको मैं आपको समझा ही चुका हूं, तो अभी आएंगे। तो पहला फॉर्मूला इसको लिखो। अगर मुझे बताइए ये लीटर में ना होके एमएल में हो तो क्या <coughs> करेंगे बच्चे? तो यहीं पर लिख लेते हैं कि NORMALITY क्या हो जाएगा गुरुजी। तो NORMALITY एक और फॉर्मूला आ जाएगा, given mass upon equivalent mass upon volume into 1000। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है, क्या पता है गुरुजी, 1 लीटर इज इक्वल टू 1000 ग्राम ये होता है। तो मुझे बताइए तो वॉल्यूम क्या है, किसमें है, लीटर में, एमएल होता है, सॉरी बच्चों एमएल में, तो 1000 से इंटू हो जाएगा। क्रिस्टल क्लियर बच्चों? तो प्लीज नोट करें, देन हम आगे चल रहे हैं। तो इस फॉर्मूले को खोलेंगे हम और इस कॉन्सेप्ट पर मुझे लगता है आपने वीडियो को पॉज करके नोट कर लिया होगा। अब हम चलते हैं तीसरे फॉर्मूले की तरफ, या इसी फॉर्मूले को क्या है थोड़ा सा एडवांस फॉर्म में लिखने की कोशिश करते हैं। तो कैसे लिखेंगे बच्चों, क्या करेंगे हम, तो आ जाइए। तो दो फॉर्मूले हैं, इसी को क्या है तीसरे फॉर्मूले में कन्वर्ट करना है। आपको याद वही रखना है, given mass upon equivalent weight upon volume of solution in litre. तो मुझे बताइए क्या फॉर्मूला था, वही फॉर्मूला था गुरुजी, N is equal to given mass upon equivalent mass upon volume of solution in litre.
यही है, ब्रैकेट में बंद कर दो। मुझे बताओ बच्चों इक्विवेलेंट वेट क्या होता है? आप सभी को पता है मोलर मास अपॉन वैलेंसी या एन फैक्टर। खत्म करो। तो क्या फॉर्मूला बन के आ गया मेरा थर्ड नंबर का? तो फॉर्मूला बन के आ गया बच्चों normality is equal to given mass upon molar mass upon N factor. अब मुझे बताइए यहां पर कंसीडरेशन हुआ into volume of solution in litre. मुझे बताओ कोई दिक्कत हुई? अब अगर मैं लीटर की जगह एम एल कर दूं तो, तो यहां पर लीटर ही लिखेंगे, एम एल कर दूं तो आगे। तो मुझे बताइए यहां पर क्या है, फॉर्मूले को क्या है खोल दिया, क्योंकि इक्विवेलेंट मास होता क्या है, मोलर मास अपॉन एन या वैलेंसी। और वैलेंसी आपको पता है एसिड की कंडीशन में बेसिसिटी, बेस की कंडीशन में एसिडिटी, जो भी इंपॉर्टेंट है उनको भी कराऊंगा। तो क्रिस्टल क्लियर हुआ आपका फॉर्मूला? बिल्कुल। अब इसी से चौथा बना लेता हूं। अगर वन लीटर की बात करूं तो कितने होते हैं बच्चों, एक हज़ार एम एल गुरुजी, खत्म करो तो इंटू थाउजेंड कर दो। तो NORMALITY क्या हो जाएगी बच्चों, NORMALITY हो जाएगी given mass upon molar mass upon valency into volume, अगर एम एल में इंटू थाउजेंड। क्रिस्टल क्लियर। तो इन फॉर्मूलों को क्या है दिमाग में याद कर लें बच्चों और अच्छे से इन पर न्यूमेरिकल कराएं तगड़े तगड़े। मैं आपको सारे कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर कराऊंगा। अब एक दो और न्यूमेरिकल रह गया है, मतलब फॉर्मूला रह गया है, उसके बाद हम न्यूमेरिकल पर चलेंगे और थोड़े से और कॉन्सेप्ट। तो मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत हो रही होगी NORMALITY समझने में। NORMALITY है क्या, कितना इक्विवेलेंट वेट सॉल्यूट का एक लीटर ऑफ सॉल्यूशन में प्रेजेंट है। इक्विवेलेंट वेट क्या होता है बच्चों, तो इक्विवेलेंट वेट <coughs> वेट की अगर बात करूं तो इक्विवेलेंट वेट होता है बच्चों मोलर मास अपॉन वैलेंसी। तो वैलेंसी को कैसे स्पेसिफाइड करें बच्चों, तो अगर एसिड की बात करूं तो एसिड, एसिड की बात कर, बात करूं तो बेसिसिटी ऑफ एसिड को देख लूंगा, बेस की बात करूं एसिडिटी ऑफ बेस देख लूंगा, एसिड देख लूंगा। अगर मैं सॉल्ट की बात करूं या तो कैटायन का चार्ज देख लूंगा या एनायन का चार्ज देख लूंगा। मैं जब आपको क्वेश्चन कराऊंगा धड़ाधड़ लाऊंगा और उससे पहले आठ से दस में कॉन्सेप्ट भी दूंगा कि किसकी वैलेंसी क्या होगी, कैसे इक्विवेलेंट वेट निकालेंगे। क्रिस्टल क्लियर। उससे पहले एक और फॉर्मूला कॉन्सेप्ट, अगर मैं क्या कहता हूं क्वेश्चन में आपको डेंसिटी और इक्विवेलेंट वेट दे दिया जाए तो मोलैरिटी कैसे निकलती है, वो NORMALITY कैसे निकलती है। जैसे आपको याद है मोलैरिटी में बताया था डेंसिटी और मोलर मास दिया होता था, तो आप सभी को याद होगा जिनने भी न्यूमेरिकल बनाए होंगे। मोलैरिटी वाले मोलैरिटी के जब फॉर्मूले बता रहा था, शायद पांचवा या छठवें नंबर का फॉर्मूला था, molarity is equal to density into thousand upon hundred into molar mass, यही था।
यही फॉर्मूला था भाई, यही था, percentage weight into density, percentage weight into density into thousand upon molar mass into hundred. लेकिन अगर मैं बात करूं यहां पर आज की, तो ये इंपॉर्टेंट है। अगर क्वेश्चन में लिखो कॉन्सेप्ट है, अगर क्वेश्चन में, अगर क्वेश्चन में डेंसिटी गिवन हो तो NORMALITY कैसे निकालें, कैसे निकालें। तो बच्चों एक फॉर्मूला है, डायरेक्ट उससे, उससे आप पहुंचेंगे। तो NORMALITY is equal to percentage weight, same सा फॉर्मूला होगा, थोड़े से चेंजेस करने, percentage weight into density into thousand upon, यहां पर मोलैरिटी में मोलर मास था, यहां पर मुझे बताओ यहां पर क्या हो जाएगा, इक्विवेलेंट वेट या इक्विवेलेंट मास इंटू हंड्रेड। मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत हुई होगी। इस कॉन्सेप्ट को याद रखें बच्चों, इस क्वेश्चन आ जाते हैं, इस कॉन्सेप्ट में आ रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में। मुझे या मेरा अगर विश्वास नहीं होता तो आपसे पहले ही बोलता हूं, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर लगा रहे हैं। तो percentage weight into density into thousand upon equivalent weight into hundred. आपको पता है इक्विवेलेंट वेट को कैसे पोस्टमार्टम करूं गुरुजी, तो आपको पता है इक्विवेलेंट वेट कैसे बताया अब गुरुजी ने, मोलर मास अपॉन वैलेंसी। और वैलेंसी को तीन कंडीशनों में डिफाइन करा है, एसिड, बेस, सॉल्ट। एसिड को कैसे किया है, उसके H पॉजिटिव देख लो, बेसिसिटी, बेस को OH नेगेटिव देख लो, या कैटायन या एनायन का चार्ज देख लो। क्रिस्टल क्लियर बच्चों, धड़ाधड़ कॉन्सेप्ट हिलने चाहिए, सारे न्यूमेरिकल साला, सारा फील दे रहा हूं मैं आपको, क्रिस्टल क्लियर। तो percentage weight into density into thousand upon equivalent weight into hundred. तुरंत NORMALITY देखें और परसेंटेज वेट में परसेंटेज वेट देखें, तुरंत NORMALITY निकालें, डेंसिटी भी पूछ सकता है यहां से कॉन्सेप्ट। अब आ जाते हैं आगे। <coughs> अब क्या है, अगर मैं आपसे CONCENTRATION की बात करूं तो याद है आपको मैंने क्या किया था, मोलैलिटी और मोलैरिटी में एक रिलेशनशिप बताया था, वहां से न्यूमेरिकल आ जाते हैं तो क्वेश्चन हिलते नहीं है। अब मैं क्या करूंगा, मोलैरिटी और NORMALITY दोनों में क्या करूंगा, रिलेशनशिप। तो एक और कॉन्सेप्ट आपको जड़ रहा हूं, सारे कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर कराऊंगा। Relationship between, relationship between molarity and NORMALITY. NORMALITY और मोलैरिटी में बच्चों रिलेशनशिप मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं क्या है थोड़ा सा इसमें कॉन्सेप्ट से जाऊंगा। मैं आपसे पूछूं मोलैरिटी क्या होता है बच्चों, तो आप कहोगे गुरुजी molarity is equal to given mass upon molar mass into Volume of solution in litre. बच्चों यही होता है, ये कैपिटल एम है। मैं अब आपसे कहूं बच्चों NORMALITY क्या होता है, आप कहोगे गुरुजी given mass upon molar mass upon valency into one upon V in litre. यही तो बात कर रहा हूं बच्चों। मुझे बताओ अगर मैं यहां से आपसे क्या करूं, मोलैरिटी के फॉर्मूले में बात कर रहा हूं, गिवन मास है, मोलर मास है, वॉल्यूम है, यहां पर गिवन मास है, मोलर मास है, वॉल्यूम, ये क्या है, ये एडिशनल आ रहा है बस। कहने का मतलब है वैलेंसी ये क्या करेगी, रिलेशन स्टेब्लिश कर रही है। जब हम इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा बच्चों, हमारे पास आएगा बच्चों NORMALITY is equal to N into molarity. Most important relationship है बच्चों, दिमाग में डालें। क्या फॉर्मूला बनेगा, NORMALITY is equal to valency into molarity. Most important है बच्चों, दिमाग में डालें अच्छे से। फाइव स्टार क्वेश्चन है, अगर आ जाता है तो हिलता नहीं है। क्रिस्टल क्लियर। मुझे बताइए given mass upon molar mass, given mass upon molar mass into one upon V cancel हो जाएगा, एन ऊपर <coughs> एन ऊपर से इधर इधर पहुंचेगा इंटू एम हो जाएगा। तो NORMALITY is equal to N into M. Crystal clear बच्चों, वैलेंसी इंटू मोलैरिटी हमेशा दिमाग में डालने, कुछ नहीं करना आपको, मोलैरिटी आता है, NORMALITY आता है, दोनों को इक्वल रख लें। क्रिस्टल क्लियर। तो मुझे नहीं लगता आपका कोई कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर ना हो। इस फॉर्मूले को आप याद रखें, नहीं याद है तो दोनों याद हैं तो आप बना भी सकते हैं। अब एक और कॉन्सेप्ट जिस पर क्वेश्चन आते हैं, तो क्या-क्या कॉन्सेप्ट है आपको पता है, गुरुजी एक एक करके सारे कॉन्सेप्टों को खोल रहे हैं, फिर इक्विवेलेंट वेट निकालना सिखा लूंगा, देन NORMALITY के क्वेश्चंस पर जंप करेंगे। क्रिस्टल क्लियर बच्चों। तो आ जाइए अब इसमें एक और कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन आ जाते हैं, is NORMALITY is depend on temperature. मुझे बताइए क्या NORMALITY is depend on temperature, क्या NORMALITY temperature relative CONCENTRATION term है? तो आप बताइए मोलैरिटी और NORMALITY क्या एक तरीके से भाई भाई है? तो मुझे बताइए NORMALITY में वॉल्यूम का टर्म है, तो आप कहोगे बिल्कुल गुरुजी, ये क्या होता है, given mass upon molar mass into valency into one upon volume in litre. मुझे बताइए कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर बच्चों? बिल्कुल। Is NORMALITY is depend on temperature? Yes. क्यों? बिकॉज वॉल्यूम है, और अगर वॉल्यूम है तो volume is change When temperature is change, तो टेम्परेचर को अगर चेंज करूंगा, बढ़ाऊंगा घटाऊंगा तो वॉल्यूम में भी बदलाव आएगा, और अगर वॉल्यूम चेंज होगा तो NORMALITY और मोलैरिटी भी इफेक्ट होगी। तो क्रिस्टल क्लियर, मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होगी। अब, अब आप अपनी भाषा में लिख सकते हो। Is normality is depend on temperature? Yes, because normality is equal to given mass upon molar mass upon valency into 1 upon volume. तो NORMALITY में भी वॉल्यूम का टर्म है और वॉल्यूम क्या करता है, इफेक्ट कहा जाता है। जैसे ही टेम्परेचर को बढ़ाऊंगा घटाऊंगा वॉल्यूम भी बढ़ना घटना स्टार्ट कर देगा। तो मुझे बताइए जब टेम्परेचर बढ़ाने या घटाने से वॉल्यूम पर फर्क पड़ रहा है तो मोलैरिटी और NORMALITY पे तो अपने आप पड़ेगा। तो मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होगी, इसको भी आप 3 स्टार दें, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चनों में आता है और ये कॉन्सेप्ट है, हालांकि क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। इक्विवेलेंट वेट, अब मैं आपसे इक्विवेलेंट वेट की बात करूंगा। तो इक्विवेलेंट वेट के जितने भी फॉर्मूले हो सकते हैं उन पर हम बात कर लेंगे, फिर हमारी जो NORMALITY है वो बहुत सिंपल हो जाएगी। इक्विवेलेंट वेट, तो इक्विवेलेंट के वेट के बहुत सारे फॉर्मूलों पर, कॉन्सेप्ट पर, फॉर्मूले पर क्वेश्चन आते हैं। तो एक एक करके हम क्या है, पहले फॉर्मूले लिखेंगे, फिर एग्जाम्पल के थ्रू इक्विवेलेंट वेट को समझेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करूं आपसे इक्विवेलेंट वेट का फॉर्मूला। तो इक्विवेलेंट वेट क्या हो जाएगा बच्चों, पहला फॉर्मूला लिखो, इंपॉर्टेंट है, जैसे वो 5 फॉर्मूले लिखें ऐसे ही ये भी इंपॉर्टेंट है। तो equivalent weight is equal to molar mass upon valency. पहला फॉर्मूला बच्चों अपने दिमाग में डालो, equivalent weight is equal to molar mass upon valency. दूसरा फॉर्मूला बच्चों, equivalent weight is equal to molar mass upon, molar mass upon basicity of acid, basicity of acid. ये स्पेशली और स्पेशली किसके लिए है, केवल और केवल एसिड के लिए है। जब एग्जाम्पल बताऊंगा तब आपको कंसीडर कराऊंगा। जैसे मैं एग्जाम्पल ले लूं S C L, H B R नहीं, S C L, S two S O four, H N O three, इन एग्जाम्पलों पर H positive, two H positive, H positive, ये क्या है, एसिड की बेसिसिटी को स्पेसिफाइड करता है। तो molar mass upon basicity of acid. तीसरे फॉर्मूले की बात करूं बच्चों, इसको भी नोट करो, इंपॉर्टेंट है concept. Equivalent weight is equal to molar mass upon, लिखो बच्चों, molar mass upon acidity of, acidity of base. ये बेस के लिए डिफाइंड है बच्चों, कहने का मतलब है बेस की एसिडिटी बतानी है बच्चों। अब आप कहोगे एसिडिटी ऑफ बेस क्या होता है, तो बेस क्या हो जाएगा बच्चों, N A O H, C A O H का होल ट्वाइस, ए एल ओ एच का होल ट्राइस। तो ये ओ एच जो है ये स्पेसिफाइड करेगा कि बेस की एसिडिटी क्या होगी। तो इन तीन फॉर्मूलों को आप अपने दिमाग में डालें और आपके नोट्स में जाने चाहिए। चौथा फॉर्मूला इक्विवेलेंट वेट का, मुझे लगता है वीडियो को पॉज करके आपने नोट कर लिए होंगे, नहीं किए तो वीडियो को पॉज करें, नोट करें। चौथा फॉर्मूला क्या होने वाला है बच्चों? तो चौथा फॉर्मूला होने वाला है इक्विवेलेंट वेट का सॉल्ट में फॉर्म में। Equivalent weight is equal to molar mass upon charge on cation और चार्ज ऑन एनाइन। किसी भी एक चीज पर चार्ज देख लें, या तो कैटाइन पर या एनाइन पर। ये फॉर्मूला आपका किसका होने वाला है इक्विवेलेंट वेट? तो ये होने वाला है आपके लिए सॉल्ट के लिए। किसके लिए? नमक के लिए। एग्जाम्पल के तौर पर NaCl, Na positive, Cl negative। <coughs> कितना चार्ज है? तो प्लस है दोनों पे, तो एक का उठाना है और उसके मोलर मास के अपॉन में कर देना है। पांचवा फॉर्मूला होने वाला है बच्चों इक्विवेलेंट वेट का, इक्विवेलेंट वेट का is equal to molar mass upon, molar mass upon number of electron exchange, number of electron exchange, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज होंगे उसके ऊपर। तो ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन पर फॉर्मूले, इन, इस, इस फॉर्मूले पर क्वेश्चन अभी तो नहीं आया, लेकिन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2012 से पहले जरूर पूछे गए हैं। इसलिए मैं कह रहा हूं आपसे, मैं कोई कॉन्सेप्ट नहीं छोड़ूंगा, लेकिन आपको किन पर ध्यान रखना है। तो इसको दो स्टेप लगाएं, इसको याद जरूर रखें कि इन चार को तो याद रखना ही है। गिवन मास अपॉन वो molar mass upon valency, acid की भाषा में, बेस की भाषा में, सॉल्ट की भाषा में। एक और फॉर्मूला कंसीडर कर ले, molar mass upon number of electron exchange, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज हो रहे हैं, पूछता है इक्विवेलेंट वेट या NORMALITY। बच्चों से हिलते नहीं है, जबकि मैं न्यूमेरिकल के थ्रू आपको बताऊंगा क्या करना है, कैसे टैकल करने हैं। क्रिस्टल क्लियर? <coughs> तो ये पांच फॉर्मूले हुए। अब छठवें फॉर्मूले की बात करते हैं। छठवां, अब ये दो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं जो मैं देख लेता हूं, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों में पूछने, पूछते हैं। हालांकि तो छठवां फॉर्मूला क्या है? तो छठवां फॉर्मूला है बच्चों, equivalent weight is equal to molar mass upon number of number of hydrogen, chlorine and oxygen ions exchange, मतलब हाइड्रोजन का, क्लोरीन का, ऑक्सीजन आयंस का एक्सचेंज, यही है। तो मैं एक बार चेक कर लेता हूं बच्चों। तो number of hydrogen, oxygen and hydrogen ions नहीं, एटम्स एक्सचेंज, एटम्स का एक्सचेंज। तो ये है हमारा छठवां फॉर्मूला। तो इसको भी डबल स्टार दे दें बच्चों, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन कॉन्सेप्ट के नज़रिए से तो इंपॉर्टेंट है, मैं क्वेश्चन कराऊंगा अभी। सातवें नंबर पर अगर मैं बात करता हूं तो एक और फॉर्मूला है बच्चों, ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर वाला। तो ये रिडॉक्स से बढ़ा दिया, हालांकि रिडॉक्स में पढ़ाऊंगा। Molar mass upon number of, क्या है formula, number change in oxidation number and change in atomicity, change in oxidation number, तो फॉर्मूला है change in oxidation number into change in atomicity. अब आप कहोगे ये क्या है, तो अभी थोड़ा सा रुकिए और आपके गुरुजी आपके कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर करते हैं। यहाँ पर क्या है, कभी हाइड्रोजन, क्लोरीन और एटम के एटम को एक्सचेंज कर दे, ऑक्सीजन के एटम्स को एक्सचेंज कर देता है तो कोई रिएक्शन आपको मिलेगी। जैसे सपोज करो N A C L plus H N, uh, S, S C L plus S two, S, S C L plus N A O H, तो ये क्या बना लेगा, N A C L plus S two O. ये क्या है, न्यूट्रलाइजेशन है। यहाँ पर पूछ लेता है कि क्लोरीन से जो क्लोरीन है उसका इक्विवेलेंट वेट कितना होगा, तो यहाँ से इतने जो एटम में कोई चेंज आया कि नहीं आया उसके बिहाफ पर इक्विवेलेंट वेट निकालो, वहां से NORMALITY निकालो। अगर मैं यहाँ पर बात करूंगा तो चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर कोई भी रिएक्शन दे देगा, कोई भी उसका क्या है, कोई भी पकड़ लेगा। जैसे K two C R two O seven को उठा के दे दी, इधर क्या बना दिया, यहाँ से ऑक्सीडेशन नंबर में कितना चेंज आया और कितने उसके एटम में चेंज आए, तो उन दोनों के फॉर्मूले। तो ये सात फॉर्मूले इक्विवेलेंट वेट के हैं। आपका क्रिस्टल क्लियर हुआ होगा कॉन्सेप्ट इक्विवेलेंट वेट से। हालांकि मुझे इसका अलग वीडियो बनाना चाहिए था पहले कि इक्विवेलेंट वेट होता क्या है, <coughs> उस पर भी मैं काम कर लूँगा, लेकिन मैंने NORMALITY के साथ ही पढ़ा दिया। तो इन सात फॉर्मूलों के बाहर मुझे नहीं लगता कोई भी कॉन्सेप्ट या कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है। अब हम बात करेंगे एक एक करके क्या क्या है, एसिड है, बेस है, क्या है, एग्जाम्पल के थ्रू। तो मैं आपके लिए प्यारे प्यारे एग्जाम्पल लाया हूँ। पहला एच सी एल, तो एच सी एल की बात करूंगा, पहला एग्जाम्पल, एग्जाम्पल क्योंकि इक्विवेलेंट वेट निकालेंगे एच सी एल का। एच सी एल का फाइंड इक्विवेलेंट वेट, तो कैसे निकालें गुरुजी, आपको पता है एच सी एल क्या है। अब फॉर्मूले पर कॉन्सेप्ट पर न्यूमेरिकल करा रहा हूं। एच सी एल क्या है आपको पता है गुरुजी, एसिड, बिल्कुल। तो इसकी जो इक्विवेलेंट वेट होगा क्या होगा गुरुजी, मोलर मास अपॉन <coughs> Basicity of acid, of acid खत्म करो। मुझे बताओ एच सी एल है, H positive C L negative टूट गया, एच पॉजिटिव, मोलर मास कितना होगा हाइड्रोजन का, मोलर मास हाइड्रोजन का one into one, H C L thirty five point five कितना हो गया 36.5। तो मोलर मास 36.5 अपॉन 1 कितना आ गया 36.5। क्रिस्टल क्लियर। <coughs> मुझे नहीं लगता कोई भी दिक्कत हुई होगी आपको। <coughs> ट्राई अपने से करने है लेकिन दिक्कत होगी नहीं, क्योंकि कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर करना है आपको अच्छे से। दूसरा बस फॉर्मूला याद है फिर कोई दिक्कत नहीं है इक्विवेलेंट वेट की, सारे कॉन्सेप्ट वहीं से उड़ा देंगे। दूसरा क्वेश्चन है एन ए ओ एच, तो sodium N A O H, find equivalent weight निकालो बच्चों। ये क्या है बच्चों, बेस, लगाओ फॉर्मूला। तो क्या होगा गुरुजी, equivalent weight is equal to molar mass upon acidity of base. खत्म करो। एन ए ओ एच, तो एक ओ एच है, खत्म। मोलर मास कितना है, 23 प्लस 16 प्लस 1, कितना हो गया मोलर मास, 40। 40 अपॉन एसिडिटी कितनी है, ओ एच कितने, एक, 40, 40 ग्राम <coughs> कर सकते थे। अब मैं पूछूं सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, अब मैं आपसे एक होमवर्क दे रहा हूं, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस का बताओ, ए एल ओ एच का होल ट्वाइस बताओ, और ये क्या हो गया फोर्थ, ये हो गया फिफ्थ, ये हो गया सिक्स्थ, एच एन ओ थ्री बताओ, ये हो गया सेवन्थ, सेवन्थ क्या पूछूं, एच, एच एन ओ थ्री हो गया, और क्या एग्जाम्पल है, S three S two S O four का बताओ, eighth, S three P O three का बताओ, और एस थ्री पी ओ फोर का बताओ। तो बच्चों मुझे नहीं लगता कोई भी दिक्कत होगी, डायरेक्ट करें बिल्कुल। मुझे बताइए यहाँ पर कैल्शियम सी ए ओ एच का होल ट्वाइस है, क्या है बच्चों, बेस, बेस है तो एसिडिटी 2 है, खत्म करो। कैल्शियम क्या है 40, 40, ऑक्सीजन 16 दूनी 32, हाइड्रोजन 2, तो कितना हो गया 40, 36, 30, 40 प्लस 30, तो सी ए ओ एच कितना हो जाएगा भाई 40 हो गया, प्लस 16 32 प्लस 2 अपॉन में 2, कितना आ गया? Forty, seventy two, seventy four upon two, कितना हो गया बच्चों? थर्टी सेवन, तो थर्टी सेवन ग्राम आ गया पहले का। क्रिस्टल क्लियर, नोट करते जाओ। एल्यूमिनियम हाइड्रो ट्राई हाइड्रोक्साइड ओ एल, तो ये भी क्या है बच्चों? बेस, तो ओ एच कितने? तीन, खत्म करो। एल्यूमिनियम कितना होता है? सत्ताईस, सोलह तीन अड़तालीस प्लस तीन अपॉन में थ्री, कितना हो गया बच्चों? Thirty, thirty plus forty seventy eight, seventy eight upon three, कितना हो गया बच्चे? तीन दूनी छः, two one six, one eight six, twenty six. Third H N O three, बच्चों एच एन ओ थ्री क्या है? एसिड, बेसिसिटी देखूंगा, एच पॉजिटिव एक है, खत्म करो। ये कितना हो जाएगा? एक, चौदह, सोलह तीन अड़तालीस, कितना हो गया बच्चों? फिफ्टी टू, फिफ्टी थ्री, वो sixty three, sixty three upon one, sixty three. S two S O four acid है बच्चों, क्या देखूंगा? एस टू, तुरंत मारने, अब तो कुछ बचा ही नहीं है, मैंने इक्विवेलेंट वेट खत्म कर दिया आपका। ये कितना होगा? टू इंटू वन, सल्फर बत्तीस होता है बच्चों, ये हो गया फोर्टी एट, ना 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 सिक्सटी टू, सिक्सटी टू, ये हो गया नाइन्टी एट अपॉन टू, कितना बच गया? Forty nine. S three P O three, बच्चों इन पर दिक्कत है तो थोड़ा सा इनको मैं रब करा देता हूं। आपने क्या इनको निकाल लिए होंगे इक्विवेलेंट वेट इन सातों के। अब आठवें नौवें क्वेश्चन को क्या है मैं डिटेल में बताता हूं थोड़ा सा, यहां पर कंफ्यूजन क्रिएट होता है। S three P O three देखा, बच्चों ने चिपका दिया three, S three P O four देखा, बच्चों ने चिपका <coughs> इन दोनों क्वेश्चनों को कहाँ लिख लेते हैं गुरुजी? आपके गुरुजी इन क्वेश्चनों को लिख लेते हैं यहाँ पर S three P O three और S three P O four. अब क्या करते हैं, तुरंत देखते हैं कि ये एसिड है, तो मैं कहूँगा बिल्कुल लग तो रहा है, बिल्कुल एसिड है। तो अब क्या करोगे आप, एसिड है दोनों, तो आप क्या करते हो, बेसिसिटी देख लेते हो तीन तीन और मार देते हो। लेकिन मैं कहूँगा थोड़ा सा कॉन्सेप्ट से जाना है, इन दोनों कॉन्सेप्ट क्वेश्चनों को कैसे जाना है, थोड़ा कॉन्सेप्ट से, अलग कॉन्सेप्ट है, यानी इनको देखना है आपको स्ट्रक्चर से, ऑक्सो एसिड से, क्योंकि ये ऑक्सो एसिड्स बने हुए हैं, ऑक्सो एसिड्स के स्ट्रक्चर है। मुझे बताओ फॉस्फोरस स्ट्रक्चर कैसे बनाना है, आपको देखना है फॉस्फोरस। फॉस्फोरस आपको पता है पंद्रह होता है, ये कितना हो जाएगा गुरुजी, दो आठ पाँच, पाँच वैलेंसी है, उठा लाओ फॉस्फोरस को। अब मुझे बताइए इस पर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन है तीन तीन, मुझे बताइए यहाँ पर पांच वैलेंसी हो सकती है, इसके पांच बॉन्ड बन सकते हैं, तो मुझे बताइए पांच बॉन्ड बन सकते हैं तो ऑक्सीजन कितने चिपका सकते हैं हम, तीन, और हाइड्रोजन भी तीन, तो तीन ओ एच ओ एच के तो नहीं बना सकते, बिल्कुल गुरुजी। तो मुझे बताइए सपोज करो मैंने एक ओ का बना दिया अलग से, अब मुझे बताइए एक ओ का बना दिया, दो ओ एच के बना सकता हूँ, बिल्कुल, एक और ऑक्सीजन का रह जाएगा तब भी नहीं आएगी। मुझे बताइए अब क्या करें, तो अब मुझे बताइए कंसीडरेशन में आ रहा है एक ओ एच, अब मुझे बताइए एक ओ एच का बना दूं तो भाई अगर एक डबल बॉन्ड ले लिया ओ का, एक डबल बॉन्ड ओ का ले लूंगा तो एच रह जाएंगे। तो मुझे बताइए अब तो तीनों में O H O H O H आना चाहिए, खत्म खेल। तो मुझे बताइए नहीं हो गया कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर आपका कॉन्सेप्ट। तो एस थ्री पी ओ थ्री, तो आप कहोगे ये तो चार हो गए, एक ओ को रिमूव कर दो, क्रिस्टल क्लियर। तो हाइड्रोजन कितने, एक दो तीन, ऑक्सीजन कितने हैं तीन, फॉस्फोरस कितना है एक। अब आपको क्या देखना है, ये तो हाइड्रोजन है <coughs> ये ऑक्सीजन से जुड़ा है नहीं, तो आपको क्या देखनी है, एसिड है तो बेसिसिटी देखनी है। तो बेसिसिटी का मतलब है एच पॉजिटिव, तो इससे ऑक्सीजन से एक, इससे एक, दो। तो यहां पर क्या होगा इसका, इसकी जो बैलेंसी होगी n is equal to two होगी बच्चों। तो क्या हो जाएगा मोलर मास या इक्विवेलेंट वेट इसका, तो कॉन्सेप्ट याद आना चाहिए, क्या हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा बच्चों मोलर मास, वो equivalent weight, equivalent mass is equal to क्या हो जाएगा, थ्री प्लस फॉस्फोरस होता है थर्टी वन, ऑक्सीजन होता है फोर्टी एट अपॉन टू, तो कितना हो गया three plus thirty four, thirty four plus six forty eight, तो ये हो जाएगा fifty, eighty two, eighty, eighty, eighty upon two, तो ये कितना हो गया फोर्टी। तो एस थ्री पी ओ थ्री का सॉल्व हो गया। एस थ्री पी ओ फोर का आपके लिए होमवर्क दे रहा हूं, वीडियो को पॉज करके आपको जरूर से ट्राई करना है क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, अच्छे से आपको स्ट्रक्चर के थ्रू ही जाना है। तो एस थ्री पी ओ फोर का क्या होगा बच्चों, <coughs> जल्दी से बता दो, ये भी स्ट्रक्चर से जाना है। एस थ्री पी ओ फोर इंपॉर्टेंट है, एस थ्री पी ओ फोर बच्चों। तो एस थ्री पी ओ फोर की अगर मैं बात करूं बच्चों तो फिर से स्ट्रक्चर, बिल्कुल फॉस्फोरस गुरुजी क्या है पंद्रह, फिर से दो आठ पाँच, पाँच वैलेंसी होगी। मुझे बताओ पांच में क्या क्या के पेयर बना सकते हैं, तीन हाइड्रोजन है एक, तो सीधी सी है, ये तो सिंपल सा बन गया गुरुजी, O H O H O H. मुझे बताओ सेटिस्फाई हो, बिल्कुल, एक दो तीन चार पाँच, बिल्कुल, तीन हाइड-, तीन ऑक्सीजन, एक दो तीन और एक चार और तीन हाइड्रोजन, बिल्कुल क्लियर। मुझे बताओ यहाँ पर ऑक्सीजन से हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से हाइड्रोजन, तो बैलेंस ही क्या हो जाएगी, एन इज इक्वल टू थ्री, खेल खत्म। तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर तो थ्री का थ्री है, लेकिन एस थ्री पी ओ थ्री में याद रखना है टू, लेकिन स्ट्रक्चर से जाना है, मैं बता ही चुका हूँ। तो मोलर मास कितना होगा निकालो, three into one plus thirty one plus sixteen sixty four, कितना हो गया, sixty four plus thirty, seventy four, eighty four, ninety four, ninety five और नाइन्टी एट, तो 98 हो गया। तो इक्विवेलेंट वेट क्या हो गया बच्चों, इक्विवेलेंट वेट हो गया मोलर मास अपॉन वैलेंसी। तो वैलेंसी 3 है, 98 अपॉन 3 क्या आ गया, 3 2 पॉइंट कितना हो गया, 2 0 6, 32.6। क्रिस्टल क्लियर। तो मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत हुई होगी इक्विवेलेंट वेट तक का कॉन्सेप्ट में आपको क्रिस्टल क्लियर। अब मेरी वीडियो की थोड़ी लेंथ ज़्यादा हो जाएगी, इसलिए मैंने क्या किया है, न्यूमेरिकल आपके अगले लेक्चर में मैं थोड़े से रिफ्रेश करा दूंगा फॉर्मूले, फिर उसके बाद हम न्यूमेरिकल उठा लेंगे। तो मोलैरिटी NORMALITY पर इतने ही कॉन्सेप्ट थे आपके लिए। इक्विवेलेंट वेट का जानना आपको इंपॉर्टेंट था। आज मैं जो कॉन्सेप्ट लाया था मेनली इक्विवेलेंट वेट था, इसके बाहर आपको क्वेश्चन नहीं जा सकते। एसिड से पूछ लेगा, बेस से पूछ लेगा, सॉल्ट से पूछ लेगा, और बाकी इन सात फॉर्मूलों के बाहर क्वेश्चन नहीं जा सकता। ये आपको कंसीडरेशन में रहना है। अगले लेक्चर में मैं आपको NORMALITY से रिलेटेड सारे न्यूमेरिकल क्रिस्टल क्लियर करा दूंगा बच्चों। मैं आपका अपना निशांत चौधरी, बस मैं आपसे अंत में इतना ही कहूंगा, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो, लाइक करो और बहुत ज़्यादा फैला दो बच्चों। एक एक कॉन्सेप्ट की क्रिस्टलिटी समझ में आ रही होगी आपको। अगर आपको विश्वास नहीं है तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाएं, आपसे धड़ाधड़े लेंगे। एक भी कॉन्सेप्ट ऐसा नहीं है जो क्रिस्टल क्लियर ना हो रहा हो। और हर मुद्दे पर मैं कॉन्सेप्ट दे रहा हूं, हर एक कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन दे रहा हूं कि किस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आता है। अब एस थ्री पी ओ टू आ जाता है, बच्चे थ्री मार जाते, कॉन्सेप्ट गलत हो जाता क्योंकि इसमें स्ट्रक्चर है, ऑक्सो एसिड से उठाया गया है पी ब्लॉक से क्लास ट्वेल्थ में, लेकिन बच्चों पर सॉल्व नहीं होता। तो मैंने क्या है, बिल्कुल जड़ को मजबूत किया है। मैंने इसी एक NORMALITY का एक फॉर्मूला बता के छोड़ देते, मैंने छह से सात फॉर्मूले आपको कंसीडरेशन कराए। इक्विवेलेंट वेट का एक फॉर्मूला बता भी खत्म कर सकता था मोलर मास अपॉन वैलेंसी, लेकिन मैंने सात फॉर्मूले बताए। तो मैं क्या हूँ, एक तरीके से मैं अपना कंटेंट क्वालिटी ला रहा हूँ। और आप सोच रहे होंगे वीडियो की लेंथ इतनी है, लेकिन वीडियो की लेंथ इतनी ज़्यादा है, इसीलिए तब सारे कॉन्सेप्ट को कवर करना है बच्चों। ये तो है नहीं कि आए और पढ़ा दिया, कॉन्सेप्ट को समझो, क्रिस्टल क्लियर। तो मेरी वीडियो में अंत में यही कहूंगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, क्रिस्टल क्लियर।